दिवाली पे दोस्तों अगर मुरमुरे की लाई और लड्डू नहीं बनाए तो फिर क्या बनाया। ये तो दिवाली पे हम सबके घर पे ज़रूर बनते हैं। देखो कितनी क्रिस्पी करारी यहाँ पे ये हमारी लाई बनी है। आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आई हूँ मुरमुरे की लाई और लड्डू की 100% परफेक्ट रेसिपी। अगर आप पहली बार भी ये लाई और लड्डू बनाने जा रहे हो ना तो मेरी गारंटी है आपकी रेसिपी 100% परफेक्ट बनने वाली है। चलिए देखते हैं। मुरमुरे की लाई और लड्डू बनाने के लिए मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है और इसमें डाल रही हूँ आधी छोटी कड़छी पानी। चम्मच से बोलोगे तो चार बड़े चम्मच मैंने पानी डाला है। अब इसमें डालूंगी डेढ़ कप चीनी। ग्राम में ये 300 ग्राम चीनी है। साथ ही डालूंगी आधा नींबू का रस और अब इसे अच्छे से मिक्स करके चलाते हुए हाई फ्लेम पे तब तक पकाऊंगी जब तक कि चीनी के दाने अच्छे से डिज़ोल्व नहीं हो जाते। दोस्तों जब आप इसे चलाओगे ना तो आपको बीच में ऐसा लग सकता है कि चीनी नहीं पिघल रही, लेकिन आपको वेट करना है, थोड़ा पेशेंस रखिए, चीनी पिघलेगी। ये देखिए इसे हम अच्छे से चलाते जाएंगे। सात से आठ मिनट के बाद इस तरीके से चीनी के दाने अच्छे से घुल जाएंगे और इसका कलर चेंज होके इस तरीके से लाइट ब्राउन हो जाएगा। तो इस स्टेज तक आपको वेट करना है और इसे कंटिन्यूअसली चलाना है। अब मैंने इसमें डाला एक चम्मच देसी घी। गैस की फ्लेम को तुरंत ऑफ कर दिया, इसे अच्छे से मिला दिया और अब इसमें डाल रही हूँ मुरमुरे। तो यहाँ पे मैंने अभी 300 ग्राम मुरमुरे लिए हैं। और हमेशा दोस्तों मुरमुरे को छान के यूज़ करें, क्योंकि इसमें कुछ चूड़ा होता है जो कि अगर इस लैया में जाएगा ना तो फिर इसके टेस्ट को ख़राब कर सकता है। इसीलिए हमेशा मुरमुरे को छान के ही यूज़ करें। अभी भी दोस्तों यहाँ पे ना चाशनी काफ़ी है, तो इसमें 100 ग्राम मुरमुरे और डल जाएंगे। तो 300 ग्राम चीनी पे आपने टोटल 400 ग्राम मुरमुरे यूज़ करने हैं, लेकिन एक साथ नहीं डालें, नहीं तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होंगे। आपने देखा पहले मैंने 300 ग्राम डाले, उसे मिला लिया, फिर मुझे लगा तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम मुरमुरे इसमें और ऐड किए। इसी तरीके से आपको भी मिलाना है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, गैस की फ्लेम मैंने ऑफ रखी है, फ्लेम हमें ऑन नहीं करनी है। ऑफ फ्लेम पे ही हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और जिस पे भी आपने इसे बेलना है, चाहे आप चकले पे बेलो या सरफेस पे, उसे आप पहले से ही घी से ग्रीस कर लो। मैं इसे टेबल टॉप पे बेलने वाली हूँ, तो इसे अच्छे से मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। अब इस पे ये तैयार मुरमुरे का मिक्सचर डाल रही हूँ। तो जिस पलटे से मैं इसे चला रही थी ना, उसी पलटे से चार से पाँच पलटा मैं यहाँ पे ये मिक्सचर ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से बड़ी छोटी लाई बना सकते हो।
अब अपने हाथों में पानी का टच लूँगी क्योंकि ये काफ़ी गर्म है, ऐसे छुएंगे तो हमारे हाथ जल जाएंगे। अब इस तरीके से इसे हम एक जगह इकट्ठा करके इसका बड़ा सा पेड़ा बना लेंगे। ये देखो इस तरीके से। मुरमुरे की लाई लड्डू के मिक्सचर को बना के छोड़ना नहीं है। जैसे मिक्सचर रेडी हुआ तुरंत हम इसे बेलेंगे, नहीं तो ये सूख जाएगा और फिर इसे बेलने में काफ़ी दिक्कत आएगी। ये देखो बिल्कुल हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, बीच बीच में ये टूटेगा, बिखरेगा, हम इसे बार बार जोड़ते जाएंगे और फिर बेलते जाएंगे। बस इसे दबा के नहीं बेलना है, दबा के बेलेंगे तो मुरमुरे टूट जाएंगे और फिर ये लाई खाने में अच्छी नहीं लगेगी, ये ड्राई सी लगेगी। इसीलिए हमें मुरमुरे को तोड़ना नहीं है, धीरे धीरे बस इसे बेलना है ताकि मुरमुरे भी नहीं टूटे और ये आपस में इस तरीके से बाइंड भी रहे। जैसे ये बिखर रही है आप देख रहे हो मैं इसे अपने हाथों से सेट कर रही हूँ। और जब हम इसे बेलते जाएंगे ना तो बेलते टाइम ये ठंडी होती जाएगी और धीरे धीरे ये आपस में जुड़ के अपनी शेप ले लेगी। बस तब तक हम इसे इस तरीके से जोड़ते रहेंगे ताकि ये टूटे और बिखरे नहीं। देखो, और ये जो लाई होती है ना ये पतली नहीं होती है, तो इसे आप बहुत ज़्यादा पतला बेलने की कोशिश ना करें। ये देखो इस तरीके से मैंने इसे बेल लिया, अब मैंने इसे साइड कर दिया। अब मैं दूसरी लाई आपको बेल के दिखाती हूँ। वापस से मैंने चार बड़ा चम्मच यहाँ पे मिक्सचर लिया है, अपने हाथों को पानी से ग्रीस करा, इस तरीके से इसका बड़ा सा पेड़ा बना लिया और अब इसे बेलन से बेल लूँगी। जब जब ये टूटेगी बिखरेगी अपने हाथों से हम इसे इकट्ठा करेंगे, वापस से इसे बेलेंगे। दो तीन बार ऐसे करने के बाद आपकी लाई अपना शेप ले लेगी और फिर वो नहीं टूटेगी। जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी ये आपस में बाइंड होती जाएगी। देखो जब टूट रही है बस मैं इसे इस तरीके से सेट कर रही हूँ। यही प्रोसेस आपको रिपीट करते जाना है और फिर आप इसे अपने हिसाब से बड़ा छोटा जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। इससे बड़ी लाई बनानी हो तो ज़्यादा मिक्सचर एक साथ लेके बेलो, छोटी बनानी हो तो उससे कम मिक्सचर लेना। बस इसी तरीके से मैं सारी लाई बना लूँगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ लड्डू बना के। हाथों में पानी का टच लिया, जितने बड़े हमें लड्डू बनाने हैं उतना मिक्सचर मैंने अपने हाथों में लिया और इसे दबाते हुए इस तरीके से गोल कर रही हूँ। देखो बीच में अगर लगे आपको कि आपके हाथों में गर्म लग रहा है, वापस से आप पानी का टच ले लेना। पानी का टच लेने से ना आपको मिक्सचर ज़्यादा गर्म नहीं लगेगा, एक बार में ही आपके लड्डू आसानी से बन जाएंगे। और दोस्तों अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में लाई और लड्डू बना रहे हो ना तो दो लोग मिलके बनाना। ऐसा करने से मिक्सचर ठंडा नहीं होगा क्योंकि ये शुगर सिरप है तो ये जल्दी ही ठंडी भी हो जाएगी। और हाँ, अगर आप अकेले बना रहे हो और बनाते बनाते आपका जो मिक्सचर है वो सूख गया, यानी कि अब उसमें से लाई और लड्डू कुछ भी नहीं बन रहा, तो आप क्या करोगे, तो आप कढ़ाई को वापस से चढ़ाना गैस पे, हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए इसे घुमाते हुए गर्म कर लेना। वापस से शुगर सिरप डिज़ोल्व हो जाएगी और फिर आप इसे आसानी से बेल पाओगे। ये देखो पाँच मिनट के बाद सारी लाई यहाँ पे सूख गई है और ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी करारी और टेस्टी बनी है। मैंने यहाँ पे बड़ी, छोटी, उससे छोटी और उससे छोटी लाई बनाई है। आप चाहो तो एक साइज़ की भी बना सकते हो या छोटी भी बना सकते हो। और ये रहे हमारे लड्डू। तो देखा दोस्तों कितनी झटपट हमने यहाँ पे मुरमुरे की लाई और लड्डू बनाए दिवाली के लिए।
दोस्तों, अगर आज की वीडियो पसंद आई हो और आप चाहते हो कि sindhi rasoi आपके लिए और वीडियोस बनाता रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन में ऑल सेलेक्ट करें।
ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको यूट्यूब पहुंचाए। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी।